जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय, गोडसे मुर्दाबाद। आज 4 पीएम news network में मैं बात करना चाहता हूं जो एक भारतीय जनता पार्टी के सिख नेता ने खुलेआम Rahul Gandhi को धमकी दी है। Rahul Gandhi के आवास के बाहर कुछ अपने साथियों के साथ जाकर उसने खुलेआम कहा है कि Rahul Gandhi, हम तुम्हारा वही हश्र करेंगे जो हमने तुम्हारी दादी का किया था। माननीय मोदी जी, आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आप देश के 142 करोड़ लोगों के प्रधानमंत्री हैं, आप देश के हर नागरिक के प्रधानमंत्री हैं और देश की कानून व्यवस्था ये कहती है किसी को भी खुलेआम इस प्रकार से इतनी हिम्मत न हो, किसी को भी खुलेआम वो धमकी दे, जान से मारने की धमकी दे। माननीय मोदी जी, ये दंडनीय अपराध है। हमें आशा है, चलिए वैसे आपने जब kangnaranaut ने अन्नदाताओं के खिलाफ, सिखों के खिलाफ, किसानों के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी की थी तो आपने कोई दंड kangnaranaut को नहीं दिया। माननीय मोदी जी, जब टेनी महाराज के पुत्र ने लखीमपुर खीरी में किसानों को जीप से कुचला था तो आपने और आपकी सरकार ने टेनी महाराज को मंत्री पद से नहीं हटाया था और दोबारा उन्हें पार्लियामेंट का टिकट दे दिया था। ये तो लखीमपुर खीरी की जनता का स्नेह है और उनकी न्याय प्रियता है कि उन्होंने टेनी महाराज को इलेक्शन हरा दिया। बृजभूषण शरण सिंह ने देश की बेटियों के साथ किया था, माननीय मोदी जी, आपको तो पता ही होगा, लेकिन इसके बावजूद आपने बृजभूषण शरण सिंह को तो टिकट नहीं दिया, लेकिन उनके बेटे को टिकट दे दिया। माननीय मोदी जी, आपके सामने ही लोकसभा के अंदर आपके ही member of parliament south Delhi के रमेश बिधूड़ी ने खुलेआम एक समाज के व्यक्ति को ऐसी टिप्पणियों से आहत किया था जिससे उनके समाज तो उनके समाज मेरे जैसे एक सनातनी हिंदू की भी आंखें झुक गई थी। लेकिन महाराज, आपने उसके बाद उन्हें राजस्थान इलेक्शन का प्रभारी कार्य सौंप दिया था और एक प्रकार से उनकी पदोन्नति कर दी थी। माननीय मोदी जी, कल आप चंद्रचूड़ साहब के घर गए थे, चीफ जस्टिस ऑफ india साहब के घर गए थे, गणेश चतुर्थी के उपलक्ष्य में गए थे।
आशा है आपकी सीएजीआई जो चीफ जस्टिस ऑफ india हैं उनके साथ कुछ बात भी हुई होगी। केवल पूजा आपने की होगी, उसके बाद हो सकता है आपने पहले और बाद में बात की हो। और वो भारतवर्ष के संविधान के संरक्षक हैं, चीफ जस्टिस ऑफ india हैं, और आप भी संविधान के संरक्षक हैं। आप देश के प्रधानमंत्री हैं, लोकतांत्रिक रूप से चुने हुए प्रधानमंत्री हैं। आपने शायद बात की होगी कि इस प्रकार से देश के लीडर ऑपोजिशन, जिनके पास भी दो सौ चौंतीस सीटें पार्लियामेंट के अंदर हैं और आपकी पार्टी को 240 सीटें मिली हैं, और लीडर ऑपोजिशन को नियमानुसार एक कैबिनेट रैंक के मंत्री का पद प्राप्त होता है, उस लीडर ऑपोजिशन को आपकी भारतीय जनता पार्टी का एक नेता खुलेआम धमकी दे रहा है और चीफ जस्टिस ऑफ india के घर पूजा करने आप गए थे, तो कृपा करके चीफ जस्टिस ऑफ india से ही ये कह दें कि उस व्यक्ति की इतनी हिम्मत बढ़ गई और अगर उसे दंड नहीं मिला तो उस जैसे लोगों की हिम्मत बढ़ जाएगी। राहुल गांधी ने जो अमेरिका में कहा, राहुल गांधी ने कहा कि क्या एक, जब वो एक गोष्ठी हो रही थी, एक सिख युवक बैठा हुआ था फ्रंट रो में, राहुल गांधी ने उनका नाम पूछा, उन्होंने नाम बताया। मानी बात है, जैसे सिख हैं, टर्बन पहनते हैं, उनके अपने जो उनके गुरु के आदेश हैं उसका अनुपालन करते हैं, वो करा करते हैं और सब करते हैं। राहुल गांधी ने कहा कि शायद अब ऐसा भारतवर्ष के अंदर डर लगेगा कि टर्बन पहनने में आपको डर लगेगा, आपको बाहर निकलने में डर लगेगा अगर आप सिख होंगे तो, और ये दूसरे लोगों को भी डर लगेगा। और इस पे ये सिख महोदय ने, जो भारतीय जनता पार्टी के एक्स एमएलए हैं, उन्होंने राहुल गांधी को जान से मारने की धमकी उसी प्रकार दी जैसे गोडसे ने महात्मा गांधी की हत्या की थी। तो देश के अंदर दो तरह की विचारधाराएं माननीय मोदी जी चल रही, एक गोडसेवादी विचारधाराएं हैं और एक गांधीवादी विचारधाराएं। गोडसेवादी विचारधारा ने महात्मा गांधी को मार दिया था, इंदिरा जी को भी मारा था, राजीव गांधी को भी मारा था। हमारे देश के दो प्राइम मिनिस्टर्स की हत्या दुर्भाग्यपूर्ण घटना है इस देश में हुई, और देश के राष्ट्रपिता को भी गोडसे जैसे व्यक्ति ने मार दिया था। और वही धमकी खुलेआम आपके भारतीय जनता पार्टी का व्यक्ति दे रहा है। अब मुझे डर लग रहा है माननीय मोदी जी, आप कहीं इसको कोई महत्वपूर्ण पद न दे दें।
होना तो चाहिए इसको दंड मिले, लेकिन जो अभी तक हमने पिछले दस साल होते हुए देखा है, जिसने भी राहुल गांधी पे आक्रमण किया है, जिसने भी सेकुलरिज्म पे आक्रमण किया है, उसको दंड के बजाय उसको पारितोषिक मिला है, उसे इनाम मिला है। तो इस व्यक्ति को भी अगर आप इनाम देंगे तो देश को परेशानी होगी। देखिए, जो राहुल गांधी ने कहा, वास्तविकता में भारतवर्ष के अंदर पिछले दस साल के अंदर जिस प्रकार से भेदभाव पूर्ण व्यवहार हुआ है, हम लोग बचपन से जवानी से देखते आए हैं। हम लोगों ने भी इंदिरा जी की इमरजेंसी का विरोध किया था अपनी जवानी में, जनता पार्टी का समर्थन किया था, गांव-गांव जाकर इंदिरा जी का विरोध किया था, लेकिन ऐसा डर नहीं लगा। गोष्ठियां होती थी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ता था, यूनिवर्सिटी कैंपस में बाहर हम लोग लॉन में बैठ जाते थे, जिसमें आरएसएस के लोग भी होते थे, समाजवादी युवजन सभा के लोग भी होते थे, कम्युनिस्ट भी होते थे, वामपंथी और एक्सट्रीमिस्ट भी होते थे। विचार विमर्श होता था, गोष्ठी होती थी, सब अपने विचार प्रकट करते थे, मित्र भाव में अपने अपने घर चले जाते थे। लेकिन इतनी कटुता नहीं थी, किसी को डरने की आवश्यकता नहीं थी। आरएसएस वाले को कम्युनिस्ट से डरने की आवश्यकता नहीं थी, कम्युनिस्टों को समाजवादियों से डरने की आवश्यकता नहीं थी। लेकिन अब इतना ज्यादा सोसाइटी को पोलराइज कर दिया गया है पिछले दस साल के अंदर। या तो देश में ऐसे लोग हैं जो आपके माननीय मोदी जी समर्थक हैं, और या ऐसे लोग हैं जो आपके विरोधी हैं। और ऐसा माहौल बना दिया गया है कि जो आपके विरोधी हैं उनको डराया जाता। माननीय मोदी जी शायद आपको न पता हो, लेकिन उनको धमकाया जाता है, उनको डराया जाता है। और जब ये धमकाया और डराया जाता है तो ये आवश्यक नहीं है कि जिनको डराया जाता है वो केवल मुसलमान हो, जिनको डराया जाता हो वो केवल क्रिश्चियन हो, जिनको डराया जाता हो वो केवल दलित हो या आदिवासी हो या ओबीसी हो, वो उनको भी डराया जाता है जो सवर्ण सनातनी हिंदू भी हैं, उनको भी डराया जाता है। डराने का केवल एक अभिप्राय होता है कि या तो आप you toe the line और you are our enemy, जो भारतीय लोकतंत्र में आज तक कभी नहीं हुआ। यह पिछले दस साल के अंदर जहर इतना नीचे चला गया है। अच्छा, अगर कोई कहता है, ये तो एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, लोग कह सकते हैं मुझे डर लगता है। अगर आमिर खान को ये डर लगता है, उसकी पत्नी उसे कहती है कि डर लगता है, अगर कोई सिख कहता है कि उसको डर लगता है, कोई हिंदू कहता है उसको डर लगता है, कोई क्रिश्चियन कहता है उसको डर लगता है, तो वो देश विरोधी कैसे हो जाता है? डरना तो एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। इस चीज से डर लगता है, वास्तविकता में डर लगता है। अगर मणिपुर में रहने वाले कुकी लोगों को मैती लोगों से डर लगता है और मैती लोगों को कुकी लोगों से डर लगता है, क्योंकि जैसे राहुल गांधी जब मणिपुर की यात्रा में गए और वो कुकी क्षेत्रों में भी गए, वो मैती क्षेत्रों में भी गए। जब कुकी क्षेत्रों में गए तो कुकी लोगों ने उनको संदेश दिया कि अपने साथ जो सिक्योरिटी पर्सनल लाइएगा उसमें केवल कुकी समुदाय के लोग हों, मैती ना हो। और जब वो मैती क्षेत्रों में गए, राहुल गांधी ने खुद बताया, मैती क्षेत्रों में गए तो उन्हें बताया गया कि इसमें कोई कुकी ना हो, वरना फिर हम वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, क्योंकि उनको एक दूसरे से डर लगता है। पेरियार को मानने वाले रामचरितमानस को नहीं मानते। मैं रामचरितमानस को मानता हूं, मैं पूजा पाठी मूर्ति पूजक सनातनी हूं, लेकिन अगर अपनी भावना को प्रकट करने की वजह से पेरियार को मानने वाले जो रामचरितमानस को नहीं मानते उनको डर लगने लगे, तो मैं जो सनातनी पूजा पाठी हूं, जब मैं उनके क्षेत्र में जाऊंगा तो मुझे उनसे डर लगेगा, अगर वो भी वैसे ही प्रतिक्रिया करने लगे जैसे हम प्रतिक्रिया कर रहे हैं। आर्य समाजी मूर्ति पूजक नहीं है, वो अग्नि को भगवान का रूप मानते हैं, हवन करते हैं, मूर्ति पूजा नहीं करते। लेकिन जो पूजा पाठी सनातनी है वो करते हैं। अम्बेडकराइट्स का राजेंद्र प्रसाद गौतम जो मंत्री थे, जिन्हें आम आदमी पार्टी ने मंत्री बनाया था, अभी हाल में वो कांग्रेस में चले गए हैं, वहां पे कस्में खिलाई जाती हैं कि हम मूर्ति पूजा नहीं करेंगे, लेकिन वो हिंदू हैं, आर्य समाजी हिंदू हैं, पेरियार को मानने वाले हिंदू हैं। तो क्या हिंदुओं में डिवीजन आप चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि सारे हिंदू ऐसे हो जाएं जो मूर्ति पूजक हो जाएं? क्या ये संभव है? क्या सिख मूर्ति पूजक हैं? क्या क्रिश्चियन मूर्ति पूजक हैं? क्या मुसलमान मूर्ति पूजक हैं? या सारे आदिवासी मूर्ति पूजक हैं, अम्बेडकराइट हैं, पेरियार को मानने वाले हैं, क्या ये मूर्ति पूजक हैं? हैं भी, नहीं भी हैं। भारत की तो इतनी विविधता है कि बंगाल वाले काली मां को मानते हैं, महाराष्ट्र वाले गणेश जी को मानते हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश वाले श्री राम को मानते हैं, और गुजरात में और मथुरा के आसपास लोग श्री कृष्ण को मानते हैं। इतनी विविधता है।
तो ये जो एक यूनिफॉर्म सिविल कोड वाली जैसी चीज़ है कि आपको सबको एक ही चीज़ को मानना पड़ेगा, क्या यह भारतवर्ष की विविधता को खत्म नहीं करेगा? माननीय मोदी जी, चंद्रचूड़ साहब से आपने हो सकता है इस पे डिस्कशन किया हो, वो भी बुद्धिमान व्यक्ति हैं, देश के चीफ जस्टिस ऑफ india हैं, आप भी बुद्धिमान व्यक्ति हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं। लेकिन अगर किसी व्यक्ति की कोई व्यक्तिगत भावना है और वो प्रकट करता है कि उसको डर लगता है, तो आप केवल उसको इसलिए डराएँगे और धमकाएँगे और मारने की धमकी देंगे कि तुम्हें डर नहीं लगना चाहिए। इसका मतलब अगर आप उसे डराएँगे और मारने की धमकी देंगे तो जो बात वो कह रहा है कि उसको डर लगता है उसको आप सिद्ध कर रहे हैं। और यही आपके एक्स विधायक जो सरदार जी राहुल गांधी को मारने की धमकी दे रहे हैं, वो खुलेआम कह रहे हैं, इसका मैंने डरो, और राहुल गांधी कह रहे हैं कि डरो मत। अब किसी व्यक्ति को अगर अपने व्यक्तिगत रूप में डर लगता है, गुंडों से डर लगता है, बदमाशों से डर लगता है, मारपीट करने वालों से डर लगता है, आर्यन मिश्रा कौन सा मुसलमान था, कौन सा सिख था, हिंदू था, ब्राह्मण लड़का था, कार में जा रहा था मित्रों के साथ, लेकिन 25 किलोमीटर घसीट के उसको मारा। तो क्या उसके माता पिता को डर नहीं लगना चाहिए? उसके अगले अपने बच्चों को घर से बाहर भेजने में जो हिंदू परिवार के लोग हैं उन्हें डर नहीं लगना चाहिए कि अगर आप किसी को लगा, भीड़ को लगा कि आप मुसलमान हैं और इस चक्कर में कि आप मुसलमान हैं आपको मार दें, तो आपको क्या डर नहीं लगना चाहिए? तो राहुल गांधी जो कह रहे हैं डरना मत, और आप ये कह रहे हैं कि आपको डरना नहीं चाहिए, बात तो दोनों एक ही कह रहे हैं। लेकिन डर तो तब लगेगा जबकि केवल इस आधार पे क्या हम नॉन वेजिटेरियन खाते हैं लोग आपको पीट देंगे। वह नॉन वेजिटेरियन अगर हिंदुस्तान में आप जनगणना कराएँ तो पता चला 80% लोग नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, तो उनको 20% लोगों से डरने की आवश्यकता है जो शाकाहारी हैं, या उसमें भी 20% में भी 90% ऐसे हैं जो छुप के मांसाहार खाते हैं और कहते हैं कि हम शाकाहारी हैं। तो हिंदुस्तान में तो 95% लोग आपको मांसाहारी मिल जाएँगे, तो क्या 5% उनको पीटेंगे या 95% 5% को पीटेंगे? किसी को किसी को पीटने की आवश्यकता नहीं है। जिसको नॉनवेज खाना है खाए, जिसको शाकाहारी रहना है रहे, जिसे दारू पीनी है पिए, जिसको नहीं पीनी है न पिए, जिसको भगवान को मानना है माने, जिसको नहीं मानना है न माने। अपने अपने धर्म, अपने अपने परंपराओं का लोग पालन करें, अलग अलग प्रकार से अपने को संतुष्ट रखें, लेकिन आपस के भाईचारे को खराब ना करें। लेकिन अगर एक तंत्र ठोक तंत्र को स्थापित किया जाएगा तो माननीय मोदी जी अगर गणेश पूजा में आपने चंचूड़ साहब से इस पर डिस्कशन नहीं किया तो कृपा करके फोन पे उनसे बात कर लीजिए, चंचूड़ साहब से राय ले लीजिए। और तब ये जो सरदार जी ने खुलेआम धमकी दी है और देश के अंदर डर का माहौल पैदा किया है, अगर आप इन्हें दंड नहीं देंगे इसका माने आप इन्हें प्रोत्साहन दे रहे हैं, जो अनुचित होगा। चंचूड़ साहब को फोन करके गाइडेंस ले लीजिए और उसके बाद कम से कम इस बांदी पे एफआईआर लिखा के इसको जेल भेज दीजिए। पहले बहुत सारे जैसे मैंने आपको प्रकरण बताए, आपने कोई दंड नहीं दिया, इसमें कृपा करके दंड ले लीजिएगा। नमस्कार, धन्यवाद और प्रणाम।